नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रजनीश और आजकल आप देख रहे हो कि आपके चारों तरफ जंगलों में आग लगी हुई है। और ये जो जंगलों की आग है ये आपके लिए हो सकता है कुछ फ़ायदेमंद हो भी, वैसे फ़ायदेमंद तो क्या ही होगी, लेकिन ये जो जंगल हैं ये सिर्फ जंगल नहीं है, ये कई जीवों का घर है और इसमें कई जीव, पक्षी, पौधे, पेड़ ये जल के नष्ट हो जाते हैं और जो हमारी प्रकृति है वो प्रदूषित हो जाती है। जैसा कि आप देख सकते हो आप आपके इर्द गिर्द हिमालय है और हिमालय की बर्फ़ पिघलती जा रही है। तो ये जो धुआं हमारे आग लगाने की वजह से उठता है तो ये धुआं आपकी प्रकृति को नुकसान पहुंचाता है, हमारी प्रकृति को नुकसान पहुंचाता है। तो आप लोग अपने चंद छोटे से फ़ायदों के लिए इस तरह से जंगलों को जो जला रहे हो, ये आपके लिए, आपकी आने वाली पीढ़ी के लिए और जो जंगल में जीव रह रहे हैं जिनका वो घर है उसके लिए बहुत ख़तरनाक है। तो कृपा करके इन जंगलों को ना जलाएं अपने थोड़े से स्वार्थ के लिए। इतने कीमती जो धन है आपका, आपके चारों तरफ आपकी प्रकृति है, आपके पेड़ पौधे हैं, आपके जीव जंतु हैं, इनको ना जलाएं। जैसे कि हमारे इधर है तो हमारे इधर के चारों तरफ के जितने भी पहाड़ हैं सभी काले हो रखे हैं, सभी को जंगल, सभी जंगलों को आग लगाया गया है। बारी बारी से कभी यहाँ से आग लगाते हैं, कभी वहाँ से आग लगाते हैं। तो इससे आपके बारिश का जो पैटर्न है वो भी बदल जाता है और वो बारिश जब बारिश होनी चाहिए तब नहीं होती है और जब नहीं होनी चाहिए तब होती है। जैसे आजकल बर्फ़ का मौसम था लेकिन बर्फ़ का कहीं नामो निशान नहीं है, बारिश नहीं है। तो जब आप इस तरह करोगे तो इसका नुकसान आपको भुगतना पड़ेगा। तो कृपा करके जंगलों में आग ना लगाएं।